पाइथन की लास्ट वीडियो के अंदर मैंने आपको एक्सरसाइज टू या फिर असाइनमेंट टू कह लो, वो प्रोवाइड किया था। अपने पिछले लेक्चर्स को फॉलो अप करते हुए और आपको कहा था मैंने वो आपको सॉल्व करना है। काफी सारे लोगों ने उसको ट्राई किया। मैंने यहाँ पे एक लिस्ट रेडी किया हुआ है जिन लोगों ने उसको सॉल्व कर लिया। इसमें से 99% यूजर ऐसे हैं जिन्होंने सॉल्व कर लिया है और 1% यूजर ऐसे हैं जिन्होंने ट्राई किया लेकिन किसी रीजन से नहीं हो पाया। हो सकता है अब तक उन्होंने सॉल्व कर लिया हो। तो ये स्क्रीन के ऊपर आप उनके नेम्स जो हैं वो चेक कर सकते हो जिन्होंने उस असाइनमेंट को सॉल्व किया है। अब असाइनमेंट क्या था, यहाँ पे बहुत ही सिंपल सा असाइनमेंट मैंने आपको प्रोवाइड किया था कि with the help of Python के पिछले ट्यूटोरियल्स आपको स्क्रीन के ऊपर ये कुछ ऐसे फॉर्मेट में डेटा या इंफॉर्मेशन को प्रिंट करना है जिसमें आपसे यूजर से आपने यहाँ पे यूजर से इनपुट करवाना है, यूजर से पूछना है आपने एंटर योर नेम, यूजर अपना नाम प्रोवाइड करेगा। देखिए डेटा कुछ भी हो सकता है क्योंकि यहाँ पे हम डायनामिक यूजर से हम इनपुट लेने वाले हैं तो वो डायनामिक हो गया, तो डेटा से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैसेज ये होना चाहिए था। और यूजर हमें इस फॉर्मेट में बेसिकली इनपुट देगा और यहाँ पे वो प्रिंट हो जाना चाहिए। कई लोगों को कुछ प्रॉब्लम आई है और जहां तक मुझे मालूम है वो एज वाले में आएगा, लेकिन मैक्सिमम लोगों ने कंकैटिनेट करके इसको सॉल्व कर लिया। तो अभी मैं आपको इसका सॉल्यूशन प्रोवाइड करता हूं कि कैसे आप इसको सॉल्व करोगे। सो, यहां पे मैंने अपने रेफरेंस के लिए इसको यहां पे भी एक बार लिख रखा है। यहां पे मैं आ गया और यहां पे मैंने लिखा प्रिंट, या फिर सबसे पहले मैं एक काम करता हूं एंटर योर नेम। मुझे यूजर से नेम पूछना है तो एक वेरिएबल बना लिया मैंने नेम इक्वल्स टू, यूजर से इनपुट लेना है तो यहां पे मैंने लिखा इनपुट और मैसेज है मेरा एंटर योर नेम, ठीक है। और उसके बाद मुझे यहाँ पे कोलन लगाने हैं, ये दो बिंदिया तो मैंने वो लगा दिया, और एक स्पेस की रिक्वायरमेंट है, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो। तो इससे वो यूजर से इनपुट लेगा नेम और किसमें स्टोर कर देगा वो इसके अंदर, ठीक है। तो मैं इसको एज इट इज यहां से कर लेता हूं कॉपी और इसको मैं पेस्ट कर देता हूं चार पांच बार, ठीक है। नेक्स्ट है हमें यूजर से पूछना है रोल नंबर, तो यहां पे मैंने ले लिया रोल नंबर। अब चाहे तो अंडरस्कोर कर सकते हैं, स्नेक केस जिसे हम कहते हैं। इनपुट में किया मैंने उसको एंटर योर रोल नंबर, तो एंटर योर रोल नंबर मैंने यहां पे लिखा। सेव करते चल रहा हूं मैं साथ ही साथ। थर्ड हमारे पास है एंटर योर एज, तो वेरिएबल भी बना लिया मैंने एज नेम से, age input enter your age, ठीक है। उसके बाद एंटर योर क्लास, तो यहां पे मैं वेरिएबल भी बना रहा हूं क्लास नेम से, एंटर योर क्लास मैंने यहां पे लिख दिया। अब ये सारे इनपुट्स मेरे पास आ चुके हैं। अब मेरी रिक्वायरमेंट है यूजर जो भी इनपुट करेगा उसके अकॉर्डिंग हमें इन मैसेजेस को प्रिंट कराना है, ठीक है। तो मैं जूम कर देता हूं आप लोगों के लिए थोड़ा सा इसको, और यहां पे मैं सिंपली अपना टर्मिनल, आ, इसको हम प्रिंट कराते हैं सबसे पहले। तो यहां पे हमारे पास कुछ एरर है क्लास के अंदर, आई थिंक क्लास एक प्री डिफाइंड कीवर्ड हो सकता है यहाँ पे।
ठीक है, तो हम क्लास में से एक एक्स, ठीक है, एक एस एक्स्ट्रा लगा देते हैं हम लोग, या फिर एक एस को आप रिमूव कर सकते हो, तो या फिर योर क्लास कर देते हैं, योर अंडरस्कोर क्लास। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने उससे ये पूछ लिया। अब मुझे इन वैल्यूज को ना प्रिंट कराना है स्क्रीन के ऊपर। ठीक है, स्क्रीन के ऊपर मैं चाहता हूं ये वैल्यूज जो हैं वो प्रिंट हो जाए। तो यहाँ पे मैं आ गया और यहाँ पे मैंने लिखा प्रिंट, और प्रिंट के अंदर मैंने लिखा हमें क्या प्रिंट करना है, किस अकॉर्डिंग प्रिंट करना है हमें, कुछ ऐसा your name is, your roll number is, you are 22 years old, your class is. ठीक है, तो हमें ये करना है। तो यहां पे मैंने लिखा योर नेम इज, और इसके बाद क्या आना चाहिए, उस पर्टिकुलर यूजर का नाम आना चाहिए। तो मैं बाहर आ गया और मैंने कंकैटिनेट किया, और जो भी उसने नेम इनपुट किया वो नेम के अंदर स्टोर है, उसको मैं यहां पे प्रिंट कर रहा हूं। ठीक है, और इसको मैं एज इट इज यहां से कर रहा हूं कॉपी। कॉपी करने के बाद इसको मैंने चार बार पेस्ट कर दिया। नेम के बाद है हमारे पास रोल नंबर, तो योर रोल नंबर इज, ठीक है, मैं एक बार फॉर्मेट चेक कर लेता हूं बराबर है या नहीं है रोल नंबर का। ठीक है, योर रोल नंबर इज, और उसके बाद जो भी उसका रोल नंबर है हम चाहते हैं कि स्क्रीन के ऊपर वो एज इट इज शो हो जाए। ठीक है, तो roll number, enter your age, उसके ऊपर बाद में आऊंगा, क्लास पे आते हैं। तो क्लास के लिए हमारे पास जो फॉर्मेट है वो है योर क्लास इज, और उसके बाद क्लास, योर क्लास इज, और उसके बाद हमारे पास प्रिंट हो जाना चाहिए जो भी योर क्लास के अंदर स्टोर हो चुका है वैल्यू वो। ठीक है, अब यहां पे बात करते हैं एज का, जिसको हमें बीच में प्रिंट करना है, यू आर, तो यहां पे मैंने लिखा, या फिर your age is, I think यहां पे चेक कर लेता हूं मैं, यू आर 22 ईयर्स ओल्ड, तो मैं यहां पे आ गया सिंपली, और यहां पे मैंने लिखा यू आर, और यहां पे आ जाएगा 22 ईयर्स ओल्ड। ठीक है, तो यहां पे आ जाएगा यू आर 22, तो चलो यूजर इनपुट करेगा ईयर्स ओल्ड। अब यहां पे हमें इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है आखिरी में। ठीक है, तो यहां पे मैंने लिखा यू आर, और इसके बीच में हमें वो वैल्यू चाहिए जो यूजर इनपुट करेगा एज के अंदर। ठीक है, तो यू आर हमारा एक स्ट्रिंग है जिसको मैंने यहां खत्म कर दिया। उसके बाद हम क्या चाहते हैं, ये हमारा एक दूसरा स्ट्रिंग है जिसको मैंने यहां से शुरू किया, यहां से खत्म किया, इसको यहां से शुरू किया, यहां से खत्म किया, स्टार्ट एंड एंडिंग पॉइंट। इसके बीच में हम क्या चाहते हैं, इसके बीच में हम चाहते हैं जो भी वेरिएबल है उसकी वैल्यू प्रिंट हो जाए with the help of concatenation. तो मैंने एज लगाया। अब ये एक एरर जनरेट करेगा क्योंकि एज के बाद हमें स्ट्रिंग को भी जोड़ना है। ठीक है, तो यहां पे भी आपको प्लस लगा देना है। ठीक, यहां पे स्पेस देना ना देना एक ही बात है, आपकी मर्जी है। लेकिन इसमें हल्का सा एक प्रॉब्लम है, आउटपुट में थोड़ा सा ये अजीब दिखेगा। मैंने अपना टर्मिनल ओपन किया और मैं फटाफट से पाथ चेंज करके अपने डेस्कटॉप पे आ रहा हूं और मैंने इस फाइल को रन कर लिया, Python Answer dot P Y answer कहता है एंटर योर नेम, तो मैंने इसको प्रोवाइड किया नाम। एंटर योर रोल नंबर, मैंने इसको दिया वन। एंटर योर एज, मैंने प्रोवाइड किया 22। एंटर योर क्लास, मैंने दिया इसको बीसीए एंड हिट किया मैंने एंटर। कहता सब कुछ सही है अगर ध्यान से देखोगे तो। Your name is cyber warriors, यहां से हमारा आंसर स्टार्ट हुआ। Your roll number is one, you are 22 years old, your class is BCA. अब ये 22 आपस में गैप नहीं है, चिपक गया, और दूसरी चीज ये मिक्स हो गया ऊपर के साथ। मैं चाहता हूं थोड़ा सा ना गैप आ जाए, ठीक है, तो गैप प्रोवाइड करना है। और सबसे पहले तो एक यहाँ पे स्पेस चाहिए मुझे। देख पा रहे हो आप यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रहा है, 22 और ईयर्स के बीच में स्पेस नहीं है, तो एक यहाँ स्पेस दिया मैंने और एक यहाँ स्पेस दिया, ठीक है। दूसरी चीज मुझे इसके ऊपर कुछ गैप्स चाहिए जो हमने प्रोवाइड किया, तो आप यहां स्लैश एन लगा लो या फिर यहां पे स्लैश एन लगा लो। तो मैं आंसर को प्रिंट करने से पहले स्लैश एन का यूज कर रहा हूं मैं, तो मैंने यहां पे प्रोवाइड किया स्लैश एन, एस्केप सीक्वेंस है, और एक और स्लैश एन, मैंने कहा दो लाइनों का गैप हमें चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद मैंने क्या किया, मेरे स्क्रीन को सिंपली मैं क्लियर कर रहा हूं यहां पे, और मेरे फाइल को मैंने रन किया, Python answer two dot P Y, enter your name, let us say इस बार दिया मैंने अमित, एंटर हिट किया, एंटर योर रोल नंबर मैंने प्रोवाइड किया five, enter your age, let us say 19 years old, enter your class, let us say twelfth या फिर फर्स्ट ईयर, कॉलेज का first year, let us say B com, और मैंने हिट किया एंटर। अब अगर मैं ऊपर स्क्रॉल करके दिखाऊं तो यहां पे आपको गैप दिखेगा ताकि आप डिफ्रेंशिएट कर सको। Your name is Amit, your roll number is 5, you are 19 years old, your class is B com. तो कुछ इस तरीके से आपको इसको सॉल्व करना था। जिन लोगों ने भी मेहनत किया और सॉल्व कर लिया, चाहे सॉल्व नहीं कर पाए कोई बात नहीं, आपने इसको ट्राई किया, बहुत ही अच्छी बात है, आप सीख रहे हो धीरे धीरे करके इनपुट को। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपकी प्रैक्टिस होती चली जाएगी। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आ चुका होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें और कमेंट में अपना फीडबैक दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.